नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से मैं स्वागत करता हूं आपके अपने परिवार यूनिक परिवार में। दोस्तों आज हम लोग बात करने वाले हैं एक ऐसी डिवाइस की जो आपके जीवन में अहम भूमिका निभाता है। मैं बात कर रहा हूं किसी ऐसे डिवाइस की, किसी ऐसे फाइनेंशियल डिवाइस की बात कर रहा हूं जो कि आप कहीं भी शॉपिंग करने जाते हो, किसी भी बिजनेस प्लेटफॉर्म पे जाते हो, वहां पे आपको यूज करने के लिए मिलता है। कहते हैं ना भैया कार्ड स्वाइप करेंगे, कार्ड स्वाइप करेंगे, उस मशीन का जो नाम है वो है POS machine. इसको हम लोग point of sale के नाम से जानते हैं। किसके नाम से जानते हैं? point of sale के नाम से जानते हैं। इसका मतलब होता है ये एक ऐसी मशीन है जिस मशीन के द्वारा हम लोग क्या कर सकते हैं, किसी भी चीज को बेच सकते हैं, किसी भी चीज को सेल कर सकते हैं। That is called POS machine. और हर जगह ये यूज हो रहा है, चाहे आप कहीं भी चले जाइए, किसी भी रिटेल ट्रांजैक्शन को कंप्लीट करने के लिए, ध्यान से सुनिएगा, किसी भी रिटेल ट्रांजैक्शन को कंप्लीट करने के लिए जिस मशीन का प्रयोग करते हैं उसको हम लोग point of sale के नाम से जानते हैं। किसके नाम से जानते हैं? point of sale के नाम से जानते हैं। और इसके कोई भी इंसान जब अपना करंट अकाउंट ओपन कराता है, क्या कराता है? जब अपना करंट अकाउंट बैंक में ओपन कराता है तो वहां पे उसे POS machine का ऑप्शन मिलता है और वो क्या करता है, इशू करवा लेता है अपना आराम से। यदि आपको आपके बिजनेस में POS machine की आवश्यकता पड़ रही है, आप कोई छोटा सा शॉप लिए हैं या बड़ा सा शॉप खोले हैं, उससे मतलब नहीं है। यदि आपको अगर POS machine की आवश्यकता पड़ती है तो एक बात आप कान खोल करके सुन लीजिए, सबसे पहले आपके पास करंट अकाउंट होना चाहिए। क्या होना चाहिए? करंट अकाउंट होना चाहिए। करंट अकाउंट से आप क्या करते हैं, POS machine को जा करके बैंक से इशू करवा लेते हैं और वहां से फिर आप ला करके, और वैसे भी जब आप बैंक जाएंगे तो वो दो प्रकार का करंट अकाउंट से इशू करता है। पहला कहता है भैया कि विद बैटरी, और एक कहता है, एक तो कहता है भैया विद बैटरी चाहिए या विदाउट बैटरी चाहिए। ठीक है, विद बैटरी विदाउट बैटरी का मतलब क्या होता है? जब आप कभी भी बैंक में जाएंगे POS machine लेने के लिए तो वहां पे दो प्रकार की मशीन रहती रहती है। एक जो विद बैटरी रहती है, इसमें पर मंथ 450 रुपया समथिंग कटता है।
आपके अकाउंट से। ये मत सोचना कि जो लोग POS machine रखे हैं उनका कोई चार्ज नहीं कटता, उनका चार्ज कटता है। उनके अकाउंट से चार सौ पचास रुपए पर मंथ चार्ज कटते हैं अगर वो बैटरी वाला लिए हैं, यानी लाइट ना रहे तो भी POS machine चले, उसको हम लोग क्या कहते हैं, चार सौ पचास रुपया पर महीने चार्ज करता है। और जो विदाउट बैटरी होता है, जो सिर्फ और सिर्फ इलेक्ट्रिसिटी से चलता है, उसका जो है चार सौ प-, दो सौ पचास रुपया अप्रॉक्स। ये भी ध्यान में रखना, हर बैंक का अलग-अलग रूल होता है, तो ये मैं अप्रॉक्स लिख रहा हूं, किसी और बैंक का कुछ और चार्ज हो सकता है। नॉर्मली मैं भाई इस ये बताना चाहता हूं आपको कि जो दो प्रकार के POS machine होते हैं उसमें से अलग-अलग उनके रेट होते हैं, अलग-अलग उनके वर्क होते हैं। इस बात को ध्यान में आप रख लो। किसी भी कस्टमर को किसी भी पॉइंट पे किसी भी गुड्स और या फिर किसी भी प्रकार का सर्विस देना है उसको, तो वहां पे हम लोग क्या करते हैं, point of sale का यूज कर सकते हैं। जैसा कि मैंने यहां पे इमेज रख दिया है, आप देख सकते हैं कि, अ, जैसे यहां पे देखिए, यहां पे मैंने इमेज रखा है ना, ये देखिए, ये ऐसा मशीन आप देखे होंगे अपने यहां, ऐसा मशीन आप देखे होंगे कि वहां पे वो क्या करता है भैया, यहां जो साइड में है, ये जो साइड वाला ऑप्शन है, यहां पे क्या करता है, वो स्वाइप करने का काम करता है। यहां पे क्या करेगा, कार्ड को स्वाइप करेगा और उसके बाद यहां पे वो अमाउंट इंटर करेगा। अमाउंट इंटर करने के बाद आपको दे देगा भैया पिन इंटर करो। पिन इंटर करने के बाद जैसे ही वो ग्रीन बटन दबाएगा, जैसे ही वो ग्रीन बटन दबाएगा, क्या हो जाएगा, आपका तुरंत के तुरंत प्रिंट हो जाएगा। और यहां पे प्रिंट, और जानते हो एक क्वेश्चन ये भी बनता है कि भैया POS machine में कौन सा प्रिंटर यूज होता है, तो कौन सा प्रिंटर यूज होता है? आप एक बात जान लो, जो सबसे रद्दी पेपर होता है वो इसमें इस्तेमाल किया जाता है, और उसको इस्तेमाल करने के लिए लोग कहते हैं कि इसमें थर्मल प्रिंटर का यूज होता है। किसका यूज होता है? थर्मल प्रिंटर का यूज होता है। इस बात को ध्यान से आप सुन लीजिए और जान लीजिए। और अ-, अच्छा, अभी आप नए, जब अभी नए माहौल में गए होंगे, जब आप कहां पे, पेट्रोल पंप पे, तो पेट्रोल पंप पर आपको इस तरीके के कार्ड मिल रहे होंगे, इस तरीके के। आपने देखा होगा कि पेट्रोल पंप पे आपको क्या होगा, इस तरीके के कार्ड मिल रहे होंगे। हाँ, इसको मैं छोटा करता हूं, इसको बड़ा करता हूं ताकि आपको समझ में आए।
चलिए, पेट्रोल पंप पे जब कभी आप गए होंगे तो आपको क्या होता होगा, इस तरीके का कार्ड मिलता होगा और आप एक चीज देखते होंगे कि ऑटोमेटिक जितने रुपए का आप पेट्रोल डलवाते हैं वहां पे क्या होता है, अमाउंट लिख करके आता है और जैसे ही वो ग्रीन बटन दबाता है अपना ओटीपी और अपना पिन इंटर करके तुरंत के तुरंत उसके अकाउंट से पैसे डिडक्ट कर दिए जाते हैं। तो यही आपका POS machine होता है। अगर आप इसके बारे में और भी डिटेल जानना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पे आप क्लिक कर सकते हैं। नहीं तो एक बात जान लो, ये POS machine आपके हर जगह पूछा जा रहा है, चाहे वो o level हो, चाहे वो बेसिक कंप्यूटर हो, चाहे वो आपकी खुद की पर्सनल जिंदगी हो, वहां पे भी POS machine का यूज हो रहा है और होगा। आपको जानकारी रहनी चाहिए कि POS machine होता क्या है। ऐसे ही जानकारी और ऐसे ही कोर्सेज इस चैनल पे कराए जाते हैं, चाहे आपका o level हो, चाहे आपका BCA हो, चाहे कोई भी कोर्स हो, सारे कोर्सेज इस चैनल पे कराए जाते हैं live recorded study material, notes, PDF के साथ। अगर आपको जरूरत है तो आप नीचे दिए गए नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हैं। आपका अपना परिवार यूनिक परिवार, भारत की नंबर वन टीम के साथ आपका अपना परिवार यूनिक परिवार। Thank you.